दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम वंशावली प्रमाण पत्र हेतु आवेदन प्रपत्र के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। अभी बिहार में जमीन सर्वे का कार्य चल रहा है, इस बीच वंशावली बनाने को लेकर लोगों में काफी भगदड़ मची हुई है। कई लोग परेशान है कि भाई मेरा वंशावली कैसे बनेगा, भाई फॉर्म को कैसे कैसे भरना है, क्या उसका प्रक्रिया, क्या प्रोसेस है। भाई पहले वंशावली तो बहुत सिंपल तरीका से बन जाता था। आज जो सरपंच साहब हैं वो अपने लेटर पैड में बना करके साइन मोहर करके दे देते थे और वो वंशावली हर जगह वैलिड होता था। लेकिन अब तो वैसा है नहीं, अब तो नियमावली चेंज हो गया है। अब ऐसा हो गया है कि कहीं भी फ्रॉड होने की चांसेस भी कम हो गई है। ठीक है, कई लोग इस वजह से भी परेशान है कि भाई क्या बहन को बुआ को दर्शाना जरूरी है वंशावली में। ये सारी बातें स्पष्ट होने वाली है, फॉर्म कैसे भरा जाएगा, सारा चीज मतलब यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाले हैं ताकि आपको जरा सा भी दिक्कत ना हो। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आपका वंशावली बन जाएगा। अब बोलेगा सर वीडियो देखने से क्या वंशावली कैसे बनेगा? अरे भाई पूरा प्रक्रिया आप समझ जाएंगे, केवल आपको करना रहेगा, समय दीजिएगा, हो जाएगा, है कि नहीं। चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। और देखिए वंशावली बनाना भी जरूरी है। मान के चलिए आपके पास कुछ जमीन है और वो आपके दादा परदादा के नाम से है, उन्हीं के नाम से जो है सब कुछ रसीद वगैरह कट रहा है, आपके नाम से खाता खुलवाना है, तो भाई प्रूफ तो करना होगा ना कि हम उन्हीं के वंशज हैं, हमारा भी इतना हिस्सा है, तो उसके लिए वंशावली तैयार रखना जरूरी है। ठीक है, हाँ तैयार नहीं है तो बनवा लीजिए। चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए थोड़ा प्रक्रिया चूंकि लंबा हो गया है तो यहाँ पर कुल छह फॉर्म है, ठीक है, और छह वो फॉर्म आपको भरने हैं कुल मिलाकर के, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये पहला फॉर्म है वंशावली प्रमाण पत्र हेतु आवेदन प्रपत्र, ठीक है, एक हो गया, ठीक है। यहाँ पर देखिए दूसरा है शपथ पत्र, फिर यहाँ पर देखिए तीसरा है वंशावली प्रमाण पत्र निर्गमन हेतु अनुशंसा प्रपत्र, ठीक है। चौथा यहाँ पर देखिए ग्राम कचहरी वाला आम सूचना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए पांचवा वंशावली जो आपको मिलेगा बन करके, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक एक और है पत्र मतलब फॉर्म जिसको मतलब ग्राम कचहरी जो है रिसिप्ट के तौर पर रखेगा जब आप रिसीव कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देख सकते हैं, इस तरह से यहाँ पर दिखेगा, एक दो तीन चार पाँच छः फॉर्म यहाँ पर टोटल हैं। तो यहाँ पर सब मैं भर के आपको दिखाने वाला हूँ ताकि आपको जरा सा भी दिक्कत ना होवे, क्योंकि जब वीडियो बना रहा हूँ और आपको दिक्कत होगा ही तो मेरा वीडियो बनाने से क्या फायदा, क्या। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए वंशावली प्रमाण पत्र हेतु आवेदन प्रपत्र, प्रपत्र का मतलब फॉर्म, ठीक है। सेवा में आप आवेदन लिख रहे हैं किनको, माननीय सरपंच महोदय को, ठीक है। ग्राम कचहरी का आपको नाम यहां पर लिखना है। देखिए जो नाम आपको स्वाभाविक रूप से याद है, जैसे पूछेंगे आप किस गांव के, फलाना गांव के, भाई आपका प्रखंड क्या ये है, जिला क्या ये है, किस राज्य के हैं, इस राज्य के हैं, आपका पिन कोड क्या ये है, कौन से वार्ड में रहता है, ये वार्ड में। तो यहाँ पर एग्जाम्पल देने की जरूरत नहीं है, ठीक है, वो सब अपने से कर लीजिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, केवल टाइम पास होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका ग्राम कचहरी होगा वो आपको यहाँ पर लिख देना है, पंचायत सचिव महोदय, ठीक है। ग्राम पंचायत राज जो आपका ग्राम पंचायत होगा वो आपको यहाँ पर लिख देना है, प्रखंड का नाम लिखना है, जिला का नाम लिखना है, विषय क्या है, वंशावली प्रमाण पत्र निर्गत करने के संबंध में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, आवेदन में क्या जा रहा है, महाशय उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि मैं शपथकर्ता। अब समस्या यह है कि भाई यहां पर शपथकर्ता कौन बनेगा, शपथकर्ता कौन बनेगा। दोस्तों यहां पर पहले वंशावली को समझिए।
देखिए जो वंशावली जो वंशवृक्ष है, यहाँ पर जो खाली जो आपको दिख रहा है इस फॉर्म में पहला पेज में, ठीक है, यहाँ पर आपको बनाना है। हम यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से आपको चीजों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। मान के चलिए कि जेड नाम का एक व्यक्ति है, इसी के नाम से जो है जमीन है, इसी के नाम से सब कुछ रसीद वगैरह कट रहा है। अब इसके तीन बेटे हैं, मान के चलिए एक है ए, हम यहाँ प्लस दिखा रहे हैं, बेटा है मतलब प्लस, ठीक है, एक है बी, इसको भी प्लस कर दे रहे हैं, एक सी है, ठीक है, ये भी प्लस, तीन बेटे हैं और यहाँ पर एक बेटी भी है डी, और यहाँ पर माइनस लगा दे रहे हैं। ऐसा नहीं भाई प्लस माइनस ऐसे देते हैं, ठीक है, लोगों को थोड़ा सा ये रहे, ठीक है, माइनस आप बेटों में लगा सकते हैं, प्लस आप बेटी में लगा सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओके। तो यहाँ तीन बेटे और एक बेटी है, तो बेटी अगर है तो उनको भी दर्शाना है, नहीं दर्शाएंगे तो फंस जाएंगे, क्योंकि भाई आपका साइन मोहर होगा ही नहीं, क्योंकि बहुत लोगों से साइन मोहर कराना है, किन के किन किन से किन से कराना है, सारा चीज़ यहाँ पर बताएंगे, चिंता नहीं करना है, ठीक है। तो दर्शाना आप समझिए जरूरी हो गया है, ये बात आप समझ लीजिए। हालांकि अगर जमीन का हिस्सा अगर आपको इनको नहीं देना है डी माइनस को, तो भाई आप उनसे एनओसी ले लीजिए, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है, फर्स्ट क्लास क्लास मजिस्ट्रेट से बनवा करके, तो शायद हो जाएगा आपका काम, ओके। अब दोस्तों मान के चलिए ए का जो है दो पुत्र हैं, एक मान के चलिए एम प्लस है और एक यहाँ पर एन प्लस है, दो पुत्र हैं। अब यहाँ पर एम जो है, अब बी के भी पुत्र पुत्रियां होंगी, सी के भी पुत्र पुत्रियां होंगी, डी जहां पर गई होंगी, ठीक है, तो हो सकता है डी का मृत्यु हो गया हो, जिंदे हो, जो कुछ भी हो, ठीक है, उनके भी पुत्र पुत्रियां होंगी, कुछ निर्वंश भी हो सकते हैं, कुछ भी हो, लेकिन जो जेड के जितने बेटे हैं सबको दर्शाना जरूरी है, ठीक है, ये चीज आपको समझना है। अब दोस्तों यहां पर देखिए ए, ए का मृत्यु हो चुका है, ए भी नहीं है इस दुनिया में, ठीक है। अब यहां पर एम जो है, एम और एन अपने अपने नाम से जो है खाता खुलवाना चाहते हैं, तो भाई इन्हें तो भाई अपना वंशावली बनाना ही होगा। तो क्या करेंगे, या तो एम बन जाएगा शपथकर्ता या तो एन बन जाएगा। अगर एक आदमी भी वंशावली बना लेता है तो दूसरा आदमी का भी जो है काम हो जाएगा। या फिर यहाँ पर और भी जो इनके जो चाचा वगैरह है, ठीक है, उनका भी अगर चचेरे भाई वगैरह को दर्शा देंगे, ठीक है, तो एक ही वंशावली से भी काम हो सकता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मान के चलिए एम जो है वंशावली बनवा रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है एम, एम का हम मान लेते हैं नाम है रामू सिंह, ठीक है, रामू सिंह नाम है, ठीक है, तो रामू सिंह जी जो हैं यही वंशावली बना रहे हैं, तो यहाँ शपथकर्ता के जगह पर रामू सिंह लिखा जाएगा। और जो पिताजी का नाम है, अब स्वर्गीय नहीं है, ठीक है, तो फिर उनका नाम यहाँ पर लिखा जाएगा, ठीक है, पिता का नाम, ओके, वार्ड, ग्राम, ठीक है, पोस्ट हो गया, थाना हो गया, पंचायत हो गया, फिर प्रखंड का नाम, जिला का नाम, यहाँ जिला का स्पेस यहाँ पर नहीं दिया गया है, ऐसे करके यहाँ पर जिला का नाम लिख दीजिएगा, का स्थायी निवासी हूं, ठीक है, मुझे फलाना कार्य हेतु जो है वंशावली प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। कौन सा काम, जमीन सर्वे, जमीन सर्वे के कार्य हेतु जो है वंशावली प्रमाण पत्र की आवश्यकता है और ये वंश वृक्ष जो है आपको बना देना है, कोई दिक्कत यहाँ पर। और जो अगर यहाँ पर एम जो है शपथ कर रहा है तो यहाँ पर एम लिख करके यहाँ स्वयं लिख देगा, ओके। अब जो है इस तरह से काम कर सकता है। अब इसका वंशावली देखिए कैसे बनेगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ये जो है इसका नाम रामू सिंह है। हम रामू सिंह रामू सिंह बार बार बोलेंगे, जो शपथ करता है वही वंशावली बनवा रहा है, उसका भाई का भी वो काम आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों यहाँ पर वंशवृक्ष आप बना दीजिएगा। उसके बाद में नीचे और कुछ है, मैं घोषणा करता हूं कि आवेदन पत्र में अंकित सभी विवरण सत्य हैं तथा मेरे द्वारा कोई भी जानकारी छिपाया गया छिपाया नहीं गया है। यदि भविष्य में कोई भी तथ्य असत्य या गलत पाया जाता है तो सुसंगत धाराओं के तहत कानूनी कार्रवाई के लिए मैं स्वयं उत्तरदायी होऊंगा या होऊंगी। अगर शपथकर्ता लड़की है, स्त्री है तो होऊंगी, ठीक है, और लड़का है तो होऊंगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अगर मान के चलिए पुरुष है तो यहाँ पर होंगे को काट देगा, ठीक है, या फिर नहीं भी काटेगा तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अतः अनुरोध है कि वंशावली प्रमाण पत्र निर्गत करने की कृपा की जाए। अब यहाँ पर आवेदक जो रामू सिंह था, रामू सिंह यहाँ पर हस्ताक्षर करेगा, या फिर अगर पढ़ा लिखा नहीं है तो अंगूठा का निशान देगा, ठीक है। और दूरभाष संख्या, मोबाइल नंबर अगर मांगा जा रहा है तो दे दीजिएगा, ठीक है। मोबाइल नंबर आजकल बहुत जरूरी चीज हो गया है, ठीक है, तो यहाँ मोबाइल नंबर भी डाल देगा। तो ये पहला पेज वाला जो है फॉर्म भरने का प्रक्रिया खत्म। अब आते हैं दूसरा पेज में। दूसरा पेज में क्या है भाई, दूसरा पेज में आपको शपथ पत्र जो है तैयार करना है, क्लियर। समक्ष लेख्य प्रमाणक कार्यपालक दंडाधिकारी, अब जहां के कार्यपालक दंडाधिकारी जो आपका अनुमंडल है, ठीक है, उसका यहाँ पर नाम लिखना है। शपथ पत्र, ओके। मैं मैं कौन, रामू सिंह, मैं रामू सिंह, उम्र करीब जितना उम्र होगा मान के चालीस वर्ष है, बयालीस वर्ष है, वो वर्ष उतना वर्ष, ठीक है। पिता का नाम ये, उम्र करीब, अब पिता का भी उम्र यहाँ पर डालना है, अगर पिता मर चुके हैं तो फिर यहाँ पर छोड़ देना है, ठीक है। वर्ष, ठीक है, निवासी जो है वार्ड संख्या, ग्राम, ठीक है, किसका, रामू सिंह का सब कुछ यहाँ भराएगा। वार्ड संख्या किस वार्ड में रहता है, कौन से ग्राम में है, ठीक है, पोस्ट क्या है, थाना क्या है, प्रखंड क्या है, जिला क्या है, का अस्थायी निवासी हूं, ये सारा चीज यहाँ भरेगा। फिर शपथ पूर्वक बयान करता हूं कि मुझे, मुझे किस लिए सर्वे, जमीन सर्वे के कार्य हेतु वंशावली प्रमाण पत्र की आवश्यकता है, तो यहां पर लिख दिया जाएगा जमीन सर्वे कार्य हेतु, ठीक है, वंशावली प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। यह कि मेरे परिवार की वंशावली निम्न प्रकार है। जो वंशावली आपने फर्स्ट पेज में यहां पर बनाया था वंशवृक्ष, ठीक है, वही वंशवृक्ष आपको सेम टू सेम यहां पर भी बना देना है और इसका जो है नोटरी वगैरह करवा लेना है जाकर के अपने अनुमंडल में, ठीक है, वहां किसी वकील जो करता होगा नोटरी वगैरह, ठीक है, उसे करवा लीजिएगा, कोई दिक्कत यहाँ, ठीक है। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कार्यपालक दंडाधिकारी के द्वारा होगा। और इसमें क्या है कि डेट लिखा जाएगा और इसका सीरियल नंबर, शपथ पत्र का सीरियल नंबर भी लिखा जाएगा, ठीक है। वो दो चीज महत्वपूर्ण है जो बाद में जो है सरपंच साहब उसको भरेंगे, ठीक है, समझ लीजिएगा। तो शपथ पत्र जो है आपको जाकर के करवा लेना है, ओके, अनुमंडल में जाकर के जहां पर होता है। अब ऐसी भगदड़ मची हुई है, ठीक है, हो रहा होगा काम दे दनादन। अब उससे आ जाते हैं तीसरा पेज में।
तीसरा पेज में क्या है, वंशावली प्रमाण पत्र निर्गमन हेतु अनुशंसा प्रपत्र, ठीक है। अब क्या है, यह प्रमाणित किया जाता है कि आवेदक, आवेदक कौन है, रामू सिंह, तो यहां पर रामू सिंह लिखाएगा, पिता का नाम लिखाएगा, वार्ड, ग्राम, पोस्ट, थाना, पंचायत, प्रखंड, जिला के अस्थायी निवासी है। आवेदक एवं उसके परिवार को मैं भली भांति जानता तथा पहचानता हूं। आवेदक द्वारा समर्पित आवेदन पत्र में वर्णित सभी सूचनाएं मेरी जानकारी में पूर्णतः सत्य है। यानी गवाह वाला ये फॉर्म है कुल मिलाकर के, ठीक है। चार गवाह लगने वाले हैं, ठीक है। अतएव मैं अपने पूरे होश हवास में गवाह के रूप में यह लिखित बयान दे रहा हूं कि आवेदक या आवेदिका, ठीक है, आवेदक कौन है, रामू सिंह, पिता का नाम लिखाएगा यहाँ पर, कि हित में गवाही का कोई भी अंश गलत या सत्य पाए जाने पर भारतीय दंड संहिता के सुसंगत धाराओं के तहत दंड कार्रवाई के लिए मैं स्वयं उत्तरदायी होऊंगा। अब यहाँ क्रम संख्या पहला लिखना है, ठीक है, गवाह का जो नाम है उसका लिखना है, उसको लिखना है, गवाह का जो पिता का नाम है उसको लिखना है, गवाह का स्थायी पता लिखना है और यहाँ पर मोबाइल नंबर भी लिख देना है, गवाह का आधार संख्या लिखना है और गवाह से साइन करवा लेना है, ठीक है। फिर दूसरा गवाह का इसी तरह से गवाह का नाम, पिता का नाम, स्थायी पता, मोबाइल नंबर, आधार संख्या, हस्ताक्षर, इसी तरह से यहाँ पर चार गवाह लगने वाले हैं। चारों का जो है आप सारे डिटेल भर करके साइन करवा लीजिएगा, ओके। अब उसके बाद अब ध्यान दीजिएगा, गवाह जो है आपके वंशज का नहीं होना चाहिए, ठीक है, और साक्षर होना चाहिए, पढ़ा लिखा होना चाहिए और 18 वर्ष से अधिक उम्र का होना चाहिए, ये कंडीशन है, ठीक है। चलिए, आवेदक आवेदिका मेरे अधिसूचित क्षेत्र ग्राम पंचायत राज, अब यहाँ ग्राम पंचायत का नाम लिखना है कि अस्थायी निवासी तथा उनके द्वारा आवेदन में की गई परिस्थितियों का जांच कर मिलान किया एवं सही पाया। आवेदक एवं उपस्थित सभी गवाहों का बयान एवं हस्ताक्षर मेरे समक्ष लिया गया, जिसका सत्यापन किया जाता है। सत्यापन प्रतिवेदन अग्रेतर कार्रवाई हेतु अग्रसारित। अब कौन कौन यहाँ पर साइन करेंगे, ठीक है, जब ये गवाह सब कुछ ये रेडी हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले जो है, सबसे पहले पंच का हस्ताक्षर एवं मुहर रहेगा। पंच का जो आपके वार्ड में जो पंच होंगे उनका हस्ताक्षर एवं मुहर रहेगा। उसके बाद में वार्ड सदस्य का हस्ताक्षर एवं मुहर होगा, ठीक है। उसके बाद आंगनवाड़ी सेविका का हस्ताक्षर एवं मुहर, चौकीदार का हस्ताक्षर एवं बीट संख्या, चौकीदार के पास बीट संख्या रहता है वो बीट संख्या पर डालेंगे, मुखिया का हस्ताक्षर एवं मुहर रहेगा, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच स्टेज से जो है पांच फेज से पास होगा, ठीक है। तो मान के चलिए आप पंच को जो है सेटलमेंट कर लिए कि भाई मेरे बहन है, दो बहन है, उसे छिपा के हम काम कर रहे हैं, ठीक है, इसे सेटलमेंट कर लिए, लेकिन वार्ड सदस्य को पता चल गया तो ठीक है, अगर इसको भी आप सेटलमेंट कर लिए, आंगनबाड़ी सेविका को भी सेटलमेंट कर लिए, यहाँ पर अगर पता चल गया, हो सकता है यहाँ पता चल गया, तो कहीं ना कहीं मामला डिस्क्लोज होने वाला है, ये भी आप समझ लीजिए। तो कोई भी काम कीजिए सोच समझ के कीजिए, ठीक है। अब उसके दोस्तों यहाँ पर आगे लिखा, माननीय सरपंच महोदय, उपरोक्त अंकित पंच वार्ड सदस्य, आंगनबाड़ी सेविका, चौकीदार, माननीय मुखिया के समक्ष आवेदक या आवेदिका द्वारा प्रस्तुत आवेदन में अंकित ब्यौरा, संलग्न शपथ पत्र, गवाहों के बयान एवं दस्तावेज के सत्या, सत्यापन प्रतिवेदन के आधार पर अनुशंसा प्रतिवेदन अग्रेतर कार्रवाई हेतु अग्रसारित, ठीक है। अब यहाँ पर जो पंचायत सचिव हैं उनका यहाँ पर साइन रहेगा, ग्राम पंचायत राज जो नाम है ग्राम पंचायत का वो रहेगा, प्रखंड का नाम रहेगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक कहीं कोई किंतु परंतु वाला बात नहीं, ठीक है, बस भरते जाना है, सब मुंह में तुरंत याद रहेगा, ग्राम पंचायत का फलाना जगह, प्रखंड का ये लिख देना है, पंचायत सचिव को वहां साइन रहेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर दोस्तों ग्राम कचहरी, अब ये ग्राम कचहरी, ठीक है, अब तीन फॉर्म हो गया रेडी, उधर तीन फॉर्म रेडी हो गया। पहला हुआ जिसमें आप पूरा वंश वृक्ष दर्शाए थे, दूसरा शपथ पत्र वाला, तीसरा गवाह वाला और चौथा यहाँ पर जो है आम सूचना जो ग्राम कचहरी में चिपकाया जाएगा। अगर किसी को आपत्ति होगा तो सात दिन के भीतर वो आपत्ति करेगा, अगर सात दिन के भीतर कोई आपत्ति नहीं किया तो फिर जो है आपका वंशावली बन जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए ये फॉर्म यहाँ पर भरा जाना है। तो ग्राम पंचायत जो है वो लिखना है, प्रखंड का नाम लिखना है, जिला का नाम लिखना है, ठीक है। सूचना संख्या, अब भाई सूचना संख्या, अब मान के चलिए ग्राम कचहरी में सरपंच साहब बहुत सारी सूचनाएं निकालते होंगे, ठीक है, तो उनका एक नंबर होगा, तो सूचना संख्या यहाँ पर डालेंगे, वो दिनांक डालेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए राज्य विभाग पटना के ग्राम पर इतना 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 में, ठीक है, यथा द्वारा सूचित किया जाता है कि आवेदक, आवेदक कौन है, रामू सिंह, तो यहाँ रामू सिंह लिखाएगा, पिता का नाम, ग्राम मोहल्ला, ठीक है, वो लिखाएगा, वार्ड संख्या, पोस्ट, थाना, जिला लिखाएगा। द्वारा वंशावली प्रमाण पत्र निर्गत, निर्गत करने हेतु आवेदन प्रपत्र में संलग्न शपथ पत्र संख्या फलना, जो शपथ पत्र लिया था, ठीक है, जो शपथ पत्र बनवाया था उसमें जो क्रमांक संख्या है वो यहाँ पर लिखाएगा, दिनांक लिखाएगा उसका, ठीक है, जिस दिन शपथ पत्र, शपथ पत्र बना था, ठीक है, तथा अन्य दस्तावेज पंचायत सचिव, ग्राम पंचायत राज के माध्यम से जो है अनुशंसा उपरांत कार्यालय को प्राप्त हुआ है। सूचना पट पर प्रदर्शित आवेदन प्रपत्र, शपथ पत्र, संलग्न दस्तावेज एवं वर्णित वंशावली संबंधित यदि आमजनों में किन्हीं को कोई आपत्ति है तो सूचना प्रकाशन की तिथि से सात दिनों के अंदर कार्यालय अवधि में स्वलिखित आवेदन ग्राम कचहरी कार्यालय में प्रस्तुत करें, ताकि सार्वजनिक बैठक कर आपत्ति का निराकरण करते हुए समुचित निर्णय लिया जा सके। तो कुल मिलाकर के बात यह कि सात दिन के भीतर अगर आपत्ति की जाती है किसी के द्वारा तो फिर वो जो है काम रुक जाएगा और फिर जो है जांच पड़ताल होकर के फिर आगे की प्रक्रिया की जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद जो है यहाँ पर इसे ताकीद जाने, सरपंच का हस्ताक्षर, तिथि एवं मुहर रहेगा, ग्राम कचहरी का नाम रहेगा, प्रखंड का नाम रहेगा, बस यही चीज़ है। फिर उसके बाद दोस्तों कार्यालय ग्राम कचहरी, अब ये जो वंशावली है, ठीक है, ये जो आप फॉर्म आप देख रहे हैं, ठीक है, अब इसी में जो है वंशावली बना करके आपके सरपंच साहब आपको देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या क्या भरे जाना है, इसको भी देख लीजिए थोड़ा। वंशावली, ओके, यहाँ पर ग्राम पंचायत का नाम, प्रखंड का नाम, जिला का नाम, ओके, वंशावली संख्या। अब जो ग्राम कचहरी में जो सरपंच साहब बना रहे हैं तो भाई बहुत सारे वंशावली बना रहे होंगे तो उनका क्रमवार संख्या होगा, तो वो संख्या डालेंगे, दिनांक डालेंगे, ठीक है। संबंधित पंचायत सचिव, ग्राम पंचायत राज इतना, प्रखंड जो है ये द्वारा दिए गए प्रतिवेदन अनुशंसा आवेदक द्वारा समर्पित शपथ पत्र संख्या, जो शपथ पत्र संख्या है, ठीक है, वो यहाँ पर डाला जाएगा। दिनांक हो गया, सत्यापन के आधार पर आवेदक, आवेदक जो रामू सिंह है वो यहाँ पर रहेंगे, ठीक है, माता पिता का नाम हो गया, ग्राम हो गया, ठीक है, वार्ड संख्या, पोस्ट हो गया, थाना हो गया, जिला हो गया, बस एक ही चीज है, ठीक है। तो वहां पर भरा जाएगा। उसके बाद जो वंश वृक्ष है सरपंच साहब के द्वारा बना दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर संयुक्त हस्ताक्षर होगा किनका किनका, पंचायत सचिव का, ठीक है, ग्राम पंचायत राज यहाँ पर लिख देना है, प्रखंड का नाम लिख देना है, आप भी इसको भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी पंचायत सचिव का यहाँ पर मोहर, साइन मोहर रहेगा, ठीक है। और सरपंच का हस्ताक्षर एवं मुहर रहेगा, ग्राम कचहरी जो है नाम वो लिख देना है, प्रखंड का नाम लिख देना है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर साइन मोहर करके आपको मिल जाएगा। अब यही वाला प्रति जो है आपका वंशावली के रूप में रहेगा और आप इसे हर जगह जो है जहाँ पर मांग की जाएगी, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर आप इसे फोटोकॉपी करके आप अटैच कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो यही दोस्तों प्रक्रिया है बनाने का। हाँ, जब ये वाला तैयार हो जाएगा वंशावली जो आपको दिया जाएगा, ठीक है, तो एक रिसीविंग भी जो है सो रखा जाएगा ग्राम कचहरी में, ठीक है। ये देख सकते हैं रिसीविंग, थोड़ा सा उल्टा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। ये देखिए कार्यालय ग्राम पंचायत राज, ठीक है, जो नाम है वो लिख देना है, प्रखंड हो गया, जिला हो गया, उसके बाद यहाँ आवेदक या आवेदिका का विवरण, ठीक है, आवेदक का नाम हो गया, उनके पिता का नाम, पता हो गया, दूरभाष संख्या, शपथ पत्र संख्या, ये सारा डेटा यहाँ पर भरा जाएगा। और यहाँ पर प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाले आवेदक का हस्ताक्षर, जो प्रमाण पत्र लेगा, ठीक है, उस आवेदक का यहाँ पर हस्ताक्षर रहेगा, ताकि ये रिसीविंग जो है वहाँ पर जमा रहे, ताकि बाद में कोई आपत्ति ना करे कि भाई हम तो यहाँ से वंशावली प्रमाण पत्र जो हम लेबे नहीं किए, ठीक है। तब ये वाला काम देगा। और यहाँ पर जो वंश वंशवृक्ष जो है यहाँ पर दर्शाया हुआ रहेगा, ताकि अगर कोई उसमें छेड़छाड़ करेगा, जो वंशावली बना करके मिला है व्यक्ति को, अगर उसमें छेड़छाड़ करता है तो फिर जो है पकड़ा जाएगा, क्योंकि भाई यहाँ पर तो उसका बना हुआ है, ठीक है, सरकारी डेटा में है दर्ज, तो मिलान होगा भविष्य में, अगर गलत होगा तो फिर उस उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो कुल मिलाकर के छेड़छाड़ भी आप नहीं कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है। अब इस तरह से फाइनली भाई मुझे उम्मीद है कि आप कैसे फॉर्म भरेंगे और कैसे कैसे आपको वंशावली हाथ मिलेगा समझ में आ गया होगा, ठीक है। बस यही वाला फाइनली जो है आपको ये जो वंशावली है, ठीक है, जो कार्यालय ग्राम कचहरी के द्वारा निर्गत किया जाएगा, जिसमें पंचायत सचिव और साथ में सरपंच का साइन मोहर रहेगा, ठीक है, बस यही आपको फाइनली मिलेगा और रिसिप्ट के तौर पर ये रख लिया जाएगा आपसे साइन करवा करके, बस यही चीज़ है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा कि भाई कैसे भरना है, क्या करना है, नहीं करना है, सब कुछ भर उर के जो है आपको जमा कर देना है सरपंच के पास, ठीक है, वहीं पर साइन वगैरह सब कुछ हो जाएगा, आपको मिल जाएगा। सही चीज़ है, एक ही चीज़ को क्या बताऊँ मैं, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर किसी तरह कन्फ्यूजन है तो फिर कमेंट करके कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं जवाब देने का प्रयास करूँगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।